Nagaland में उग्रवादी हमले में Assam Rifles के आठ जवान शहीद हो गए हैं और छह जवान घायल बताए जा रहे हैं, जिनमें दो की हालत काफी नाजुक बनी हुई है। चार जवान लापता बताए जा रहे हैं। उग्रवादियों ने यह हमला म्यांमार सीमा से लगे Nagaland के सुदूर इलाके में किया। Nagaland में मोन जिले से Assam Rifles के वाहन को निशाना बनाते हुए उग्रवादियों ने एक शक्तिशाली बम विस्फोट किया और बाद में घात लगाकर गोलीबारी भी की। उस समय ये जवान एक वाहन से तोबू इलाके से पानी लेकर अपनी कंपनी के शिविर की ओर लौट रहे थे। वाहन में 20 जवान थे। बताया जा रहा है कि जवान एक टैंकर लेकर पानी लाने गए थे। उग्रवादियों ने सबसे पहले बम विस्फोट कर वाहन को निशाना बनाया और उसके बाद अंधाधुंध गोलियां चलानी शुरू कर दी। जवानों ने उनकी गोलीबारी का जवाब भी दिया, लेकिन आठ जवान घटनास्थल पर ही शहीद हो गए।